नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में मैं लेकर आ गया हूं SSC GD, जिसका एग्ज़ाम आज आपके 14 फेब को कंडक्ट हुआ है। इसके प्रथम प्लस द्वितीय पारी के जो भी मेरे को शत प्रतिशत रियल और ऑथेंटिक क्वेश्चन मिले हैं वही आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। इस बात पर एक लाइक ज़रूर बनता है और वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूँ, मैं unacademy के लर्निंग ऐप पर भी एजुकेटर हूं, जहां पर मैं विभिन्न गवर्नमेंट एग्जाम के कोर्स कवर कराता हूं। और अभी मैंने वहां पे रेलवे और SSC exam special super most important 50 topic cover की हैं, जो बार बार टीसीएस कंपनी के द्वारा रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन। तो इसके लिए सिंपली आपको unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है और वहां पर मेरा नाम जसराज चौधरी सर्च करके मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर दीजिए और जो भी कोर्स है आप फ्री ऑफ कॉस्ट वॉच कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं आज आपके 14 फेब को प्रथम और द्वितीय पारी में कौन से क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं। और यहाँ पर मैं दावे के साथ कह सकता हूँ जो भी क्वेश्चन बताऊँगा वो आपके शत प्रतिशत रियल होंगे। यदि आज आपका पेपर था तो कमेंट करके ज़रूर बताना आपके शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं या फिर नहीं। तो प्रथम पारी का एक पहला क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये आपके भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। और 2017 में जो आपके तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है वो कृष्णा सोबती को दिया गया है हिंदी भाषा में। जो आपके भारतीय संविधान में टोटल 22 भाषाएं हैं, इनमें से किसी भी कार्य में लेखन कार्य करने पर उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। और 2018 में जो आपका फिफ्टी फोर्थ ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है वो अमिताभ घोष को मिला है इंग्लिश में कार्य के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2002 में कौन सा अनुच्छेद जोड़ा गया है? तो 2002 में आपका आर्टिकल 21 ए, जो कि आपके 6 से 14 वर्ष के बच्चों तक के लिए मुफ्त शिक्षा, अनिवार्य और मुफ्त शिक्षा का है। जो संविधान संशोधन है वो आपके एट्टी सिक्स्थ संविधान संशोधन के तहत ये आर्टिकल जोड़ा गया है 2002 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन था, गेहूं का समर्थन मूल्य आपके 2018-19 में कितना परसेंट बढ़ाया गया है? तो उससे पहले 2017-18 की बात करें तो गेहूं का समर्थन मूल्य था आपके सत्रह सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल। अब ये बढ़ाकर 2018-19 में अठारह सौ चालीस रुपये प्रति आपकी क्विंटल कर दिया गया है। टोटल बढ़ोतरी हुई है आपके छः पॉइंट जीरो पाँच प्रतिशत, यानी टोटल रुपए की बात करें तो एक सौ पाँच रुपये की यहाँ पे बढ़ोतरी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साक्षरता दर किस राज्य की सर्वाधिक है? तो 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग केरल राज्य की साक्षरता दर है वो सबसे अधिक थी। कितने परसेंटेज थी? 94 परसेंटेज थी। और सेकेंड आपका स्थान है मिजोरम का। और सबसे ज़्यादा साक्षरता वाले भारत में ज़िले की बात करें तो वो आपके सेरचिप जिला है मिजोरम राज्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2018 के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पर हुए थे? तो 2018 में राष्ट्रमंडल खेल हुए हैं ऑस्ट्रेलिया में, गोल्ड कोस्ट सिटी में हुए हैं ऑस्ट्रेलिया में। और जो नेक्स्ट होंगे आपके 2022 में राष्ट्रमंडल खेल वो होंगे आपके यूनाइटेड किंगडम बर्मिंघम में। एक क्वेश्चन था, पंडित भीमसेन जोशी किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो पंडित भीमसेन जोशी हैं ये आपके हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत से जुड़े हुए हैं। और कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं? तो कर्नाटक राज्य से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी भाषा है वो संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? तो आप देख सकते हो संविधान की आठवीं अनुसूची में जो टोटल बाईस भाषाएं हैं, इनमें से यदि कोई भी नहीं थी भाषा ऑप्शन में तो वो आपके करेक्ट होगी। तो असमीज है, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़ है, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मिथाली एंड डोगरी। यहाँ पे इंग्लिश भाषा नहीं है, आई थिंक आपके ऑप्शन में इंग्लिश होगा, बाकी आप कमेंट करके बता सकते हो। एक क्वेश्चन था, गोल गुंबज है ये कौन से शहर में है? तो गोल गुंबज ये एक मकबरा है जो कि कर्नाटक राज्य के विजयपुर सिटी में है और इनके वास्तुकार की बात करें तो वो लियाकत ऑफ दाब्दुल है इनके वास्तुकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना में सबसे कम आबादी किस राज्य की है? तो सिक्किम की है सबसे कम जनसंख्या, जो कि है छः लाख सात हज़ार छः सौ अट्ठासी है सिक्किम की सबसे कम। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागार्जुन बांध परियोजना है ये किस नदी पर स्थित है? तो नागार्जुन बांध परियोजना है हैदराबाद से 150 किलोमीटर दूर कृष्णा नदी पर स्थित है। और इस बांध की विशेषता की बात करें तो इस बांध से निर्मित नागार्जुन सागर झील है दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है नागार्जुन सागर झील। एक क्वेश्चन था, B A S I C basic सम्मेलन में कौन से देश का हिस्सा नहीं है? तो बेसिक सम्मेलन में टोटल आपके चार देश भाग लेते हैं, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, भारत और चाइना। इनमें से यदि कोई भी आपके विकल्प में नहीं था तो वो आपके करेक्ट होगा, जो कि आपके इसका हिस्सा नहीं है। और का पर्यावरण संबंधित मुद्दों पर ये बेसिक सम्मेलन है, इसका उद्देश्य है पर्यावरण संबंधित मुद्दों पर एक वार्ता करना। और दोस्तों यहाँ पर ऐसे बहुत से क्वेश्चन है वो आपके हूबहू टीसीएस कंपनी के द्वारा प्रीवियस ईयर के जो रेलवे ग्रुप डी के अब की बार 2018 में एग्जाम हुए हैं, प्लस आरपीएफ और एएलपी के क्वेश्चन से रिपीट हो रहे हैं, आप देख सकते हो। यहाँ पर मैं लेकर आ गया हूँ रेलवे ग्रुप डी के ऑल 135 पारियों के ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर, 13,500 क्वेश्चन होंगे इसमें, लगभग सभी पारियों को यहाँ पे कवर किया गया है। तो 4700 पेज की पीडीएफ फाइल है, टीसीएस कंपनी ने ये एग्जाम कंडक्ट करवाया है, तो आने वाले किसी भी शिफ्ट में इनमें से क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। इसी प्रकार आपको आरपीएफ एसआई के क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएंगे, मात्र आप तीस रुपये का पेमेंट करके इनको डाउनलोड कर सकते हो। और यदि आपको एसएससी के ऑनलाइन जो एग्जाम हुए हैं 2016, 17, 18 में, उनके प्रीवियस ईयर के जो पेपर चाहिए एसएससी सीजीएल 10+2 आपके एमटीएस वगैरह सभी के मिल जाएंगे, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो उड़ीसा का राज्यपाल की यहाँ पे पूछा गया है, वर्तमान में उड़ीसा के राज्यपाल कौन है? तो गणेशी लाल आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला क्रिकेट मैच कब हुआ था? तो ये आपके 1932 में हुआ था, भारत और इंग्लैंड के मध्य हुआ था भारत का पहला क्रिकेट मैच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस के रियो जो सम्मेलन हुआ था रियो डे जेनेरियो में, वो किस नाम से जाना जाता है? तो उसे बोलते हैं पृथ्वी सम्मेलन, अर्थ समिट था, या फिर इसे 21 एजेंडा के नाम से भी जाना जाता है। एक क्वेश्चन आपके वंश के संस्थापक से संबंधित था, एग्जैक्टली मालूम नहीं है कि कौन से वंश से पूछा गया, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट वंश और उनके संस्थापक मैं आपको बता देता हूँ। तो हर्यक वंश के संस्थापक है बिंबिसार, मौर्य वंश के चंद्रगुप्त हैं, सैयद वंश के हैं खिजर खां, गुलाम वंश के कुतुबुद्दीन ऐबक हैं, लोधी वंश के हैं बहलोल लोधी, और चोल वंश की बात करें तो इनके संस्थापक हैं विजिल विजयालय, हूण वंश के तोरमाण हैं और पाल वंश के गोपाल हैं, और राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक दांतीवर्मन, चौहान वंश के वासुदेव हैं। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट वंश आपको मैंने बता दिया है, यहाँ से आने वाले किसी भी शिफ्ट में क्वेश्चन बन सकता है। और इसके लिंक आपको पीडीएफ फॉर्मेट के रूप में जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर आप पीडीएफ फॉर्मेट के रूप में डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है टेलीग्राम की। आवरण का विलोम क्या होगा? तो आवरण का होगा अनावरण। तो ये हिंदी व्याकरण के कुछ क्वेश्चन हैं। चंद्रमा को आपको पर्यायवाची पूछा गया था, तो चंद्रमा का पर्यायवाची हो जाएगा चांद, चंद्र, हिमांशु, सुधांशु, सुधाकर, सुधाधर, राकेश, राकापति, शशि, ये सभी आपके चंद्रमा के पर्यायवाची हैं। इनमें से जो भी ऑप्शन में था वो आपके करेक्ट होगा। एक आपके पर्यायवाची था विश्व का, तो विश्व के हो जाएंगे जगत, जग, भव, संसार, लोक और दुनिया, ये सभी आपके विश्व के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टस से मस न होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ होता थोड़ा सा भी न हिलना, अपनी बात पर अड़े रहना या फिर हट न छोड़ना है, ये इस मुहावरे का अर्थ। एक आपके मुहावरा था कड़वे घूंट पीना, तो इसका अर्थ हो जाएगा असहनीय बात को सहना। और इससे संबंधित एक मुहावरा है कि जहर का घूंट पीना, तो इसका अर्थ हो जाएगा क्रोध को दबा लेना। तो ये होता, ये आपके पूछा गया था कड़वे घूंट पीना, अर्थ हो जाएगा असहनीय बात को सहना। जातक कथाएं किस धर्म से संबंधित है, ये क्वेश्चन पूछा गया था प्रथम पारी में। तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्ध का जो त्रिपिटक ग्रंथ है वहाँ से है कि जातक कथाएं हैं आपके बौद्ध धर्म हो जाएगा। साहित्य और समाज में घोर संबंध है, तो इसमें आपको पूछा गया था वर्तनी, यहाँ पे वाक्य शुद्धि करनी थी, वाक्य शुद्धि में आपके घोर के स्थान पे आएगा घनिष्ठ, साहित्य और समाज में घनिष्ठ संबंध है। उसे भारी प्यास लगी थी, तो इस इसमें भी आपको वाक्य शुद्धि करनी थी, तो उसे बहुत प्यास लगी थी, भारी के स्थान पे आपका बहुत आएगा। आदर का आपको विलोम पूछा था, आदर का हो जाएगा आपके अनादर। और अविलंब का जो सही वर्तनी पूछा गया था तो ये होगा आपके अविलंब, इस प्रकार से जो भी ऑप्शन में था वो करेक्ट होगा। एक आपके यहाँ पे वाक्य शुद्धि का था मैंने देवी का दर्शन कर लिया, तो ये होगा आपके मैंने देवी के दर्शन कर लिए, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। और प्रोनाउंसिएशन की करेक्ट स्पेलिंग पूछी गई थी जो कि ये होगी, आप देख सकते हो। और एक आपके था वंस इन ए ईयर, जो साल में एक बार आता है उसे एक शब्द में क्या कहेंगे, ये आपके इंग्लिश में पूछा गया था ग्रामर में, तो वो आपके एनुअल हो जाएगा।
और एक ईडियम था सी आई टू आई, ये भी इंग्लिश का है। अपोजिट ऑफ वोकल का हो जाएगा आपके साइलेंट, इंग्लिश का पूछा गया था। और एक क्वेश्चन था दुग्ध उत्पादन में भारत का स्थान आपको पूछा था, तो दुग्ध स्थान में भारत का स्थान है प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? तो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो आपके अनुच्छेद 55 के अनुसार आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। और राष्ट्रपति को वोट कौन देते हैं? तो भारत के संसद के दोनों सदन आपके लोकसभा और राज्यसभा तथा साथ ही साथ जो राज्य विधायिका एमएलए होते हैं विधानसभाओं के मेंबर्स, तो निर्वाचित सदस्यों द्वारा पाँच वर्ष की अवधि के लिए राष्ट्रपति को चुना जाता है। और एक क्वेश्चन था बैंक का ब्याज दर कौन जारी करता है, और एक आपके Maths का था जिसमें आयत की लंबाई और विकीर्ण दे रखा था और आपको पूछा गया था इसकी चौड़ाई क्या होगी आयत में, तो ये आप पाइथागोरस प्रमेय से इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। और नेक्स्ट आपके देख लेते हैं सेकेंड पारी में आज कौन से क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन था 2011 की जनगणना में मुस्लिम जनसंख्या है वो कितना प्रतिशत थी? तो 2011 में मुस्लिम की बात करें तो 14.2% थे मुस्लिम और हिंदू थे 79.8%। नेक्स्ट क्वेश्चन है दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो दक्षिण अफ्रीका में जो घास के मैदान है उन्हें बोलते हैं पंपास, जो कि आपकी अधिकतम अर्जेंटीना के मैदानी भागों में है। और भी कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैदान की बात करें तो प्रेरिज ये आपके मैदान है उत्तरी अमेरिका में। लानोज हो जाएगा अमेजन नदी के उत्तरी ओरिनोको बेसिन में का मैदान है। कंपास है ये आपके अमेजन नदी के दक्षिण भाग में ब्राजील में है। कटिंगा ब्राजील के उष्ण कटिबंधीय वन है। पार्कलैंड अफ्रीका में है। पंपास तो ये हो गया आपके दक्षिण अफ्रीका का। वेल्ड है दक्षिण अफ्रीका के भूमध्य सागरीय जलवायु में। डाउन्स आपके ऑस्ट्रेलिया के मर्रे डार्लिंग बेसिन में है और स्टेपीज ये यूरेशिया का मैदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानीपत का युद्ध कहाँ पर हुआ था? तो आपको अभी जो पानीपत है ये पानीपत में हुआ था और अभी पानीपत हरियाणा राज्य में है। पानीपत के तीन युद्ध हुए थे आपके 1526, 56 और 1761 में। एक क्वेश्चन था 1526 में जो आपका पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, इसमें बाबर ने किसको हराया था? तो बाबर ने दिल्ली सल्तनत की ओर से आपके इब्राहिम लोदी को हराया था। बाबर थे मुगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है सुल्तान के कदमों को चूमना जो प्रथा थी जिसे पेबोस प्रथा बोला जाता है, ये किसने शुरू की थी? तो बलबन ने शुरू की थी और इस पेबोस प्रथा को खत्म किया था शाहजहां ने। नाचने की मूर्तियों का जो सर्वोच्च उदाहरण है वो कौन सा मंदिर है? तो नाचने की मूर्तियों का जो मंदिर है वो आपके मीनाक्षी मंदिर है, जो कि आपके तमिलनाडु राज्य में स्थित है। एक क्वेश्चन था खाना बनाने में कौन सी गैस इस्तेमाल होती है? तो खाना बनाने में जो एलपीजी गैस होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जिसमें आपके प्रोपेन, ब्यूटेन और पेंटेन का मिश्रण होता है। समानता का अधिकार कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद नंबर 14 से 18 तक है, ये आपके समता के अधिकार से संबंधित अनुच्छेद है। पंचायती राज व्यवस्था को किस संविधान संशोधन से जोड़ा गया है? तो ये आपके सेवेंटी जो थ्री तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था आपके उन्नीस सौ बानवे में। इसके द्वारा संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़कर संपूर्ण देश में पंचायती राज की स्थापना का प्रावधान किया गया था।
एक क्वेश्चन था 2018 का हॉकी विश्व कप किसने जीता है, तो बेल्जियम ने जीता है। और इसकी रनर अप की बात करें तो 2018 के हॉकी विश्व कप की उपविजेता टीम रही है आपके नीदरलैंड, जो कि ये आपके हॉकी विश्व कप हुआ था उड़ीसा के भुवनेश्वर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोरेस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड जो 2018 में दिए गए हैं ये किस खिलाड़ी को मिला है, तो ये सेरेना विलियम्स को मिला है Laureus world sports award 2018। India's first UNESCO heritage city कौन सी है, तो भारत की प्रथम यूनेस्को हेरिटेज सिटी है आपके अहमदाबाद। एक आपके वेन डायग्राम का क्वेश्चन था जिसमें इकाई वोल्ट और वॉट के मध्य आपको संबंध स्थापित करना था, तो ये हो जाएगा आपकी यूनिट होती है, तो वोल्ट और वॉट ये दोनों ही यूनिट होती है, तो इस टाइप से आपका रिलेशन होगा। एशिया चीन भारत में विषम क्या होगा, तो एशिया महाद्वीप है, बाकी कंट्री है, तो एशिया यहाँ पे आपका हो जाएगा विषम। और एक आपके Maths का क्वेश्चन था कि एक प्लेटफॉर्म की लंबाई ट्रेन से दुगुनी है और ट्रेन आपके 144 किलोमीटर पर हॉर्स से प्लेटफॉर्म को 30 सेकंड में पार कर दे, तो आपको प्लेटफॉर्म की लंबाई ज्ञात करनी थी। तो यहाँ पर आप मान लेते हैं कि मान लीजिए ट्रेन की लंबाई आपकी एक्स है, तो प्लेटफॉर्म की कितनी हो जाएगी, दुगुनी हो जाएगी, दो एक्स हो जाएगी। और जो ये ट्रेन पार कर रही है 30 सेकेंड में, ट्रेन की स्पीड क्या है 144 किलोमीटर पर ओवर है। तो टोटल दूरी की बात करें तो एक तो आपकी ट्रेन की दूरी है, सेकंड प्लेटफॉर्म की दूरी है, दोनों की लंबाई यहाँ पे x प्लस टू एक्स बराबर थ्री एक्स हो जाएगी। और ये दूरी किसके इक्वल हो जाएगी, तो ये हो जाएगी आपके चाल गुणा समय। समय 30 सेकंड दे रखा है, चाल 144 किलोमीटर पर ओवर है। इसको आप सबसे पहले मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि आपका समय सेकंड में है। तो 144 को मैं फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आपके मीटर पर सेकंड में आ जाएगी। फिर इसको आप समय से गुणा करेंगे तो आपकी दूरी निकल के आ जाएगी, तो थ्री एक्स बराबर आपका यहाँ से आ जाएगा 1200 मीटर। तो x बराबर कितना हो जाएगा, 1200 अपॉन तीन बराबर 400 मीटर। और यहाँ पे आपको प्लेटफॉर्म की दूरी पूछी गई है यानी लंबाई, जो कि टू एक्स है, तो दो गुणा आपके 400 बराबर 800 मीटर हो जाएगी प्लेटफॉर्म की लंबाई। हिंदी के क्वेश्चन की बात करें तो आपको जंगल का पर्यायवाची पूछा गया, तो यहाँ पे विपिन, कानन, वन, अरण्य, गहन, अक्षय, कांतार, ये सभी आपके जंगल के पर्यायवाची हैं। डींग हाँकना मुहावरे का आपको अर्थ पूछा गया था, तो डींग हाँकना इसका अर्थ हो जाएगा कोई भी बात को बढ़ा चढ़ाकर बातें करना, वो आपकी हो जाएगी डींग हाँकना। पथ का आपको पर्यायवाची पूछा था, तो पथ का पर्यायवाची हो जाएगा मार्ग, रास्ता, सड़क, डगर, राह, ये सभी आपके पथ के पर्याय हैं। स्थावर का विलोम क्या होगा, स्थावर का जंगम हो जाएगा। ह्रस्व का विलोम आपके दीर्घ हो जाएगा। एक आपके शुद्ध वर्तनी का हा यहाँ पे था कि लालिमा शुद्ध, तो ये आपका शुद्ध शब्द है ला, लालिमा, और खूबसूरत ये भी शुद्ध शब्द है, तो वहाँ पे क्वेश्चन में आपको अशुद्ध रूप दे रखे थे इनके, तो शुद्ध ये हो जाएगा। एक आपके यहाँ पे रीजनिंग का था कि 22 का जो रिलेशन 242 से है वो ही 18 का किससे होगा, तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है दोस्तों, 22 का स्क्वायर करके इसका भाग दो करेंगे तो आपका आएगा 242। तो इसी प्रकार 18 का स्क्वायर करेंगे तो आपके 324 आ जाएगा। इसको दो से आपके डिवाइड करेंगे तो 162 यहाँ पे आपका क्वेश्चन मार्क के स्थान पे आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। और मैं मिलता हूँ ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।